हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका Crazy About CAR के एक और फ्रेश वीडियो में। आज के वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं अपनी कार की जो मेजर सर्विस है उसके बारे में। मैंने जो है अपनी कार की मेजर सर्विस जो थर्टी थाउजेंड किलोमीटर वाली रहती है वो करा ली है। और अगर मैं अपनी कार के बारे में बताऊँ तो अपनी कार जो है वो फोर्ड की एस्पायर है BS6 diesel के अंदर। तो आ, मैं आपके साथ जो है आज अपना सारा एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ कि जो सर्विस अपनी आ, जो करी है कंपनी ने तो वो कैसी रही, प्लस जो इसका सर्विस कॉस्ट है वो कितना आया। तो ये आप मान के चलो कि जो ये मेजर सर्विस अपनी कार के अंदर जितना हुआ है वो जो फोर्ड की 1.5 लीटर वाली डीजल इंजन वाली कार आती है उसके अंदर सेम होता है। जैसे कि अपनी फोर्ड की फीगो हो गई, फ्री स्टाइल हो गई, एस्पायर हो गई और इकोस्पोर्ट हो गई। तो बिना टाइम वेस्ट करे चले शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले बात करते हैं अपनी कार के किलोमीटर के ऊपर। तो ये यहाँ पर आप देख सकते हो twenty six thousand seven hundred and fifty four kilometre जो है अपनी कार जो है चल चुकी है। तो बेसिकली मैंने जो है कल ही अपनी कार के अंदर जो है सर्विस कराई है। और जो पहले मैंने अपनी कार करीब नौ हज़ार किलोमीटर चली है, उसके बाद ही मैंने जो है अपनी कार के अंदर सर्विस करवा ली है। बेसिकली अपना टाइम भी जो है वो आ चुका था, तो उसके कारण जो है भले ही एक हज़ार किलोमीटर कम हो, बट मैंने जो है अपनी कार के अंदर जो इसकी मेजर सर्विस है वो करा ली है। तो अभी सबसे पहले बात करते हैं कि इसका जो आ, मुझे ओवरऑल मैंने कौन से कौन से मतलब कि ये मेजर सर्विस रहता है उसके अंदर कौन सा कौन सा काम हुआ है। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो अपनी मैंने जो है अपनी कार के अंदर twenty six thousand seven hundred and twenty four kilometre पे मेजर सर्विस करवाई है कल ही। और फिलहाल यहाँ पर अभी आप देख सकते हो तो अपनी कार जो है वो चली हुई है करीब twenty six thousand seven hundred and fifty four kilometre, यानी कि मोटा मोटा थर्टी किलोमीटर जो है मैंने कार को ड्राइव कर लिया है। तो फिलहाल मैं अगर बात करूँ अपनी कार के अंदर कौन से कौन से जो पार्ट रहते हैं जो कि मेजर सर्विस के अंदर चेंज होते हैं, तो सबसे पहला इसके अंदर वॉशर फ्लूइड डला है, ये आप देख सकते हो, जो कि फिफ्टी रुपीज़ का ये वॉशर फ्लूइड रहता है। उसके बाद फिर इसका इंजन ऑयल का जो फिल्टर रहता है वो चेंज हुआ है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का। और जो अपना फ्यूल फिल्टर है, बेसिकली मेजर सर्विस जो थर्टी थाउजेंड किलोमीटर वाली रहती है उसके अंदर जो है अपना ये फ्यूल फिल्टर है वो चेंज होता है। तो इसका आप देख सकते हो एट सिक्सटी एट किलोमीटर इसकी रही। और अपना एयर फिल्टर जो है वो चेंज हुआ है वो थ्री ज़ीरो फाइव रुपीज़ का। और अपना इंजन ऑयल है वो आप देख सकते हो इसके अंदर अपना BS6 है तो साढ़े छः लीटर जो है इंजन ऑयल डलता है, सिंथेटिक इंजन ऑयल, तो उसकी कॉस्ट है करीब सत्रह सौ उन्नीस रुपीज़। तो इतना जो है अपनी कार के अंदर नॉर्मली हुआ है जो कि मेजर सर्विस के अंदर कंपनी रिकमेंड करती है। प्लस अपना यहाँ पर लेबर चार्ज आप देख सकते हो one five seven nine rupees का लेबर चार्ज हुआ है। तो मैं अगर अपना ओवरऑल बिल अगर दिखाऊँ तो ये आप देख सकते हो Five thousand four hundred and ninety five rupees मतलब कि आप मान के चलो मोटा मोटा फिफ्टी फाइव हंड्रेड में अपनी कार की जो है वो मेजर सर्विस हुई है, जिसके अंदर अपना आ, सारे पार्ट हो गए, उसके बाद लेबर चार्ज हो गई और जो टैक्स रहते हैं वो सारे इंक्लूडेड है। तो अगर मैं बात करता हूँ अपना जो ये कॉस्ट है तो फ़िलहाल जो है आप कॉस्ट दूसरी कंपनी की जो रहती है कार्स उसके साथ कंपेयर कर सकते हो, क्योंकि इस कार के अंदर भी अपना जो है 1.5 लीटर का डीजल इंजन आता है और सेम 1.5 लीटर काफ़ी सारी कार्स के अंदर आता है। तो मैंने वो देखा है कि वो सारी कार्स की जो मेजर सर्विस रहती है वो काफ़ी कॉस्टली रहती है। बट यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक अगर आप एक 1.5 लीटर वाली कार ड्राइव कर रहे हो और उसकी मेजर सर्विस अगर 5500 में हो रही है तो वो काफ़ी हम कम कह सकते हैं। बात करते हैं अपना सर्विस एक्सपीरियंस। तो बेसिकली जो है मैंने अपनी कार को सुबह दस बजे दे दिया था कार को सर्विसिंग के लिए और मुझे जो है दो तीन बजे अपनी कार जो है वो पूरी सर्विस होके मिल गई। तो मैं आपको बाहर जाके भी दिखाऊंगा कि कौन से कौन से पार्ट जो है एक्चुअली में कहाँ पर लगे रहते हैं और कौन से पार्ट जो है चेंज करे। और मैं अगर बात करूँ अपनी कार का सर्विस एक्सपीरियंस तो मुझे जो है वो पर्सनली काफ़ी अच्छा लगा। और जो अपनी कार के अंदर छोटी छोटी चीज़ रहती है, जैसे कि कोई पार्ट जब उसको अंडर बॉडी से देखते हैं तो उसको कोई नट बोल्ट अगर लूज़ है तो वो अपने आप से ही टाइट कर लेते हैं, प्लस इसकी जो ब्रेक्स रहती है वो खोल कर क्लीन कर देते हैं। तो ये छोटी मोटी जो चीज़ें रहती है वो वो लोग करते ही है। बाकी अपनी कार के अंदर जो है मुझे कोई प्रॉब्लम ऐसा नहीं था, जो नॉर्मल सर्विस थी और अपनी जो क्लच पेडल रहता है उसके अंदर ग्रीसिंग करना था, जो कि आपको पता ही है सारी फोर्ड फोर्ड की कार्स के अंदर जो क्लच पेडल के अंदर जो है थोड़े टाइम के बाद नॉइस थोड़ी बहुत आती है तो उसको जो है आपको ग्रीसिंग करवाना पड़ता है। तो बेसिकली उन लोगों ने जो है वो भी कर लिया था, मतलब कि मुझे जो है पर्सनली जाकर उनको बताना नहीं पड़ा कि ये आपने करा है या नहीं, सब कुछ कर दिया। प्लस इस सर्विस के अंदर जो है अपना एसी फ़िल्टर जो है वो चेंज नहीं होता, बट मैंने जो है उनको बता दिया था कि अगर एसी फ़िल्टर ख़राब है तो आप चेंज कर लीजिए, क्योंकि वो भी जो है इतना ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, मतलब कि 160 या 170 रुपीज़ का जो है उन्होंने मुझे एसी फ़िल्टर बताया था। बट अपनी कार का जो एसी फ़िल्टर है वो अच्छी कंडीशन के अंदर था, तो उन्होंने मुझे जो है बताया कि अभी जो है आप एसी फ़िल्टर को क्लीनिंग करा लो, चेंज कराने की ज़रूरत नहीं है, नेक्स्ट टाइम जो है आप अपना एसी फ़िल्टर को भी चेंज करा लेना। बात करते हैं अभी हम जो अपनी कार का वॉशिंग, क्योंकि ज़्यादातर लोगों का ये रहता है कि कार की जो वॉशिंग है वो अच्छी होती है या नहीं। तो मैं अपनी कार के अंदर बात करूँ तो जहाँ पर मैं जिस डीलर से सर्विस कराता हूँ वहाँ पर जो है वो लोग सारे जितनी भी क्लीनिंग के चीज़ रहती है वो थ्री एम का यूज़ करते हैं। जैसे कि कार का शैम्पू हो गया और जो माइक्रोफाइबर क्लॉथ रह गया, सब कुछ जो है वो थ्री एम का यूज़ करते हैं। और उसके कारण जो है वो काफ़ी सारे इंपॉर्टेंट रहता है, क्योंकि उनके पास जो है अपना जो है ये डैशबोर्ड रहता है उसकी भी पॉलिश अलग रहती है, टायर की भी पॉलिश अलग रहती है, तो उससे जो है अपना जो ओवरऑल एक्सपीरियंस है वो काफ़ी अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक जो अपना कार का इंटीरियर है वो भी पूरा अच्छे से क्लीन कर दिया। प्लस यहाँ पर जो है इस टाइप से यहाँ पर पेपर का भी रखा है, जिससे जो है अपनी मेट जो है वो ख़राब ना हो।
तो क्लीनिंग में भी जो है मुझे काफ़ी अच्छा लगा। इवन आप जो है बाहर के भी शॉट देख लोगे आप इन वीडियो के अंदर कि पता चल जाएगा कि कैसे जो है बाहर से भी क्लीन करिए। तो क्लीनिंग के अंदर बेसिकली मुझे जो है वो काफ़ी अच्छा लगा और कहीं ना कहीं मुझे लगा कि जो यहाँ पर क्लीनिंग होती है वो काफ़ी अच्छी होती है। और साथ ही में यहाँ पर जो है वो छोटी छोटी चीज़ जो रहती है वो भी चेक करते हैं और यहाँ पर जो है उसको मतलब कि देते हैं कि वो ग्रीन है या किस कंडीशन के अंदर है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो इंटीरियर इंटीरियर के अंदर चेक किया है, लाइट्स हो गया, इसके सारे फ्लूइड्स हो गए, इवन टायर्स हो गए और बैटरी का भी उनके पास जो है बैटरी के लिए एक अलग सा मीटर था, तो वो जो है बैटरी के साथ कनेक्ट करते थे और उससे जो है एक अंदर से मतलब कि एक स्लिप आती थी बाहर जिसके अंदर पूरा बैटरी का जो है वो डेटा मिल जाता था। तो वहाँ से जो है उनको पता चल जाता कि जो कार की बैटरी है वो किस कंडीशन के अंदर है, यानी कि प्रॉपर है या वीक है। तो फिलहाल आप देख सकते हो बैटरी भी अपनी पूरी ग्रीन के अंदर ही है और मतलब कि जितने भी चेक थे सारे चेक्स के अंदर जो है अपनी कार के पूरा ग्रीन ही था। फिलहाल जो है अपनी कार तो नहीं है तो इसके अंदर ये होना नॉर्मल सी बात है। तो मैं आपको जो है अपनी कार का आगे का जो इंजन का बोनेट है वो भी खोल के दिखाऊंगा और आप वहाँ पर मैं दिखाता हूँ कि कौन से कौन से जो पार्ट है वो चेंज हुए, प्लस अपना जो इंजन बे है वो उन्होंने कैसा क्लीन किया है। तो चलिए अभी बाहर मिलते हैं। सो ये है अपना इंजन बे। फिलहाल आप इंजन बे की कंडीशन देख सकते हो, एकदम बढ़िया से जो है उन्होंने क्लीन किया है। आप देख सकते हो हर एक जगह पर जो है प्रॉपर पॉलिशिंग वॉलिशिंग जो है की है। तो बेसिकली जो मैं आपको बताता हूँ कि कौन से कौन से पार्ट जो है वो चेंज हुए हैं, तो यहाँ से आपको पता ही है इंजन ऑयल डलता है। बाकी कूलेंट वूलेंट जो है वो प्रॉपर था अपनी कार के अंदर। प्लस सेकंड है इसका एयर फिल्टर, तो यहाँ पर इसका एयर फिल्टर लगा रहता है। और थर्ड जो इसका फ्यूल फिल्टर है वो यहाँ पर लगा रहता है, ये यहाँ पर जो है इसका फ्यूल फिल्टर है वो लगा है। और यहाँ पर अभी आप देख सकते हो इंजन आप नज़दीक से एकदम जो है प्रॉपर तरीके से यहाँ पर क्लीन किया हुआ है। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.